अगर आप intraday trading करते हैं, तो intraday trading में सबसे बढ़ी problem ये निकल कर आती है कि कौन से stock में intraday trading करें क्योंकि stock market में 5000 से जादा stocks listed हैं, तो ऐसे में stock को select करना बहुत मुश्किल होता है लेकिन इस वीडियो के बाद आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सारे ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप intraday trading के लिए stock select कर सकते हैं, तो ये एक बहुत ही important वीडियो है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखेगा बट वीडियो को शुरू करने से पहले comment करके बताईए कि आपने last time कौन से stock में intraday trading की थी, इसी के साथ वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को like भी जरूर कर दीचेगा अब दोस्तों अगर आप intraday trading के लिए stock select करना चाहते हैं तो आपने directly stock select नहीं करना है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूर ही होता है दो चीजों को देखना पहला तो intraday trading में जो सबसे ज़्यादा important है वो है timing क्योंकि अगर आपने किसी stock को buy कर लिया और वो stock already अपना अच्छा खासा movement दे चुका है तो फिर चाहे वो कितना अच्छा stock क्यों ना हो आपको वहाँ पर loss हो सकता है क्योंकि stock market में daily कुछी ऐसे stocks होते हैं जिन में आपको एक बड़ा movement देखने को मिलता है और ऐसे में अगर माल लीजिए उस stock में already movement आ चुका है उस stock की price already बढ़ चुकी है और आपने late entry कर ली तो उसके बाद chances हो सकते हैं कि price नीचे गर जाए और आपको loss हो जाए यानि intraday trading म timing सबसे जादा important होती है तो आप trade करते समय timing पे पहले focus कीजेगा और इसके बाद दूसरी चीज जिस पर आपने सबसे जादा ध्यान देना है वो है market के sentiments यानि अगर आप trading कर रहे हैं तो वहाँ पर market sentiments बहुत जादा matter करते हैं और आपने जो market के sentiments चल रहे हैं उनके against में trading नही करनी है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि अगर market के sentiments positive है तो आपने वहाँ पर सिर्फ buying करनी है और अगर market के sentiments negative है तो आपने वहाँ पर सिर्फ selling करनी है अब यह market के sentiments आपको पता कैसे चलेंगे तो इसको पता करने के काफी सारे तरीके होते हैं जब टक puedes COVID अपन न यहाँ पर आपको website देखने को मिल रही है, money control की, आपने इस website पर click कर देना है, अब जैसी आप इस website पर click करते हैं, तो यहाँ पर पूरे world के जो markets हैं, वो आपको देखने को मिलते हैं, अब देखो आज के time पर हमारा जो stock market है, यह पूरे world के market से connected है, तो ऐसे मैं अगर मान यह global market गिर रहा है, मतलब US का market गिर रहा है, UK का market गिर रहा है, तो बहुत जादा chances होते हैं, कि उस दिन India का market भी गिर सकता है, तो एक तो आपको इस तरीके से idea लग सकता है, अब इसके बाद जो दूसरा तरीका होता है, उसमें आपने search करना है, FIIs and DIs data today, अब यह लिखकर जब आप search करेंगे, तो आपको दिखाई देगा कि जो foreign institutions हैं, और जो domestic institutions हैं, वो buying कर रहे हैं, या फिर selling कर रहे हैं, अगर मान लीजिए FIIs and DIs selling कर रहे हैं, तो यह भी एक negative sentiment को बताता है, और अगर वो buying कर रहे हैं, तो यह positive sentiment को बताता है, इसके बाद third, जिस टाइम पर market open हो जाता है, उसके बाद अगर आपको दिखाई देता है, कि आज market positive open हुआ है, तो इसका मतलब आज जो sentiment है, वो positive है, तो वहाँ पर आपको buying करने वाले stocks ही देखने चाहिए, और अगर आपको दिखाई देता है, कि market गिर रखा है, तो वहाँ पर आपको short selling करने की opportunities ही ढूनन है, तो फिर चाहे वो कितना ही अच्छा stock हो, अगर आप उसमें trading करेंगे, तो एक आज बार तो profit हो जाएगा, लेकिन long term में आपको loss होगा, और आपका पैसा first भी सकता है, तो कौन सी ऐसी qualities हैं, जो एक stock में होनी चाहिए, चलिए अब वो समझते हैं, तो इसमें सबसे पहली quality, जो एक stock के अंदर होनी चाहिए, जिसमें आप intraday trading करने के सोच रहे हैं, वो है high liquidity, अब liquidity का मतलब है कि जिस stock में आप intraday trading करने के सोच रहे हैं, उस stock को आप easily buy and sell कर पाएं, क्योंकि stock market में ऐसे भी कुछ stocks होते हैं, जिनको आप easily buy and sell नहीं कर सकते हैं, हो सकता है कि उस stock को जादा लोग बेचना नहीं चाहते हैं, या जादा लोग खरीदना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे कुछ reasons हो सकते हैं, तो आपने intraday trading के लिए ऐसे stocks को avoid करना है, क्योंकि अगर आपने intraday trading के लिए stock को buy कर लिया, और आप उसे sell नहीं कर पाए, तो आपको problem आ सकती है, अगर आपको liquidity देखने को मिलेगी, जो stocks popular हैं, और इसमें भी जो large cap stocks होते हैं, यानि जो बड़ी-बड़ी companies होती हैं, उन companies में बहुत सारे buyers और बहुत सारे sellers हर time available रहते हैं, तो आपने generally large cap stocks में ही intraday trading करनी हैं, और अगर आप किसी mid cap stock में भी intraday trading करनी हैं, तो वहाँ पर भी दे दूसरी चीज़, आपको एक stock में देखनी है, वो है high volatility, अब volatility का मतलब क्या होता है, volatility का मतलब होता है, कि जिस stock को आपने buy किया है, उस stock में movement आने के chances हो, क्योंकि अगर मान लीजिए, उस stock में कोई khas movement आता ही नहीं है, तो फिर आप उससे पैसे कमाएंगे कैसे, यानि उस stock का volatile होना बहुत जादा जरूरी है, तो ऐसा कोई stock है, जिसमें आपको daily कोई khas movement देखने को नहीं मिलती है, तो वो stock में intraday trading के लिए अच्छा नहीं है, इसके बाद जो third point जिसका आपने ध्यान रखना है, वो यह है कि जिस भी stock में आप intraday trading करने की सोच रहे हैं, वो penny stock नह manipulate करना आसान होता है, तो ऐसे में अगर आप इन stock में intraday trading करने की सोचेंगे, तो हो सकता है कि जो भी technical analysis आप उस stock को buy करने से पहले कर रहे हैं, वो technical analysis सही से काम ही ना करें, इसलिए small cap stocks and penny stocks को intraday trading के लिए avoid करें, और इसके बाद जो हमारा fourth point है, यह भी बहुत जादा important है, औ और वो यह है कि ऐसे stocks जिन में lower end upper circuit बहुत छोटा है, आपने उन stocks में भी intraday trading नहीं करनी है, मतलब कुछ ऐसे stocks होते हैं, जिन में आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर upper circuit 5% का है, lower circuit भी 5% का है, तो ऐसे में अगर stock 5% बढ़ गया, तो अब उसमें circuit लग जाएगा, और इ इस सारी problems आपकी solve हो सकती हैं, अगर आप large cap stocks में intraday trading करें, यानि अगर आप large cap stocks में intraday trading करेंगे, तो वहाँ ना तो आपको liquidity की problem आएगी, large cap stocks में generally volatility भी आपको देखने को मिलती है, उतना जादा नहीं होगी, लेकिन आपको ठीक ठाक volatility देखने को मिलेगी, इसके बाद क्य generally ऐसे ही stocks होते हैं, जिन में बहुत ही जादा volatility है, तो वहाँ पर आपके पैसे lose करने के chances बढ़ जाएंगे, इसलिए large cap stocks में trade करोगे, तो वो आपके लिए best रहेगा, तो अब आपको समझ आ गया है कि intraday trading के लिए कि stock में क्या-क्या qualities होनी चाहिए, तो अभी तक अगर वीडियो बना रखी है, जिस वीडियो को देखने के लिए आपने YouTube में search करना है, नीरत जोशी intraday trading और ये वाली वीडियो को देख लेना है, और दूसरा आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जिस दन आप trading करना है, और आपको दिखाई देता है कि आज के लिए जादा loss हो गया है, तो अब उस loss को recover करने के लिए भी और जादा trade करके अपना नुकसान मत करवाना, मैं नहीं चाहता कि आपका नुकसान हो, इसलिए आपको इस चीज़े बता रहा हूँ, अब directly चलते है कि stocks को select करना कैसे है, अब stock को select करने के बहुत सारे तरीके हैं, तो च जो popular sectors हैं, जैसे आपने IT sector select कर लिया, financial sector select कर लिया, railway sector select कर लिया, इसके अलावा आपने automobile sector select कर लिया, FMCG sector कर लिया, मतलब जितने भी 10-11 sectors हैं, आपने उनको select कर लेना है, और उन sector के जो top stocks हैं, जो आपको दिखाई देता है कि उस sector को move करवाते हैं, आपने उन stocks की एक list बना ही नहीं है, तो ऐसे में अगर मान लिजी आपने 8 या 10 sector select कर रखे हैं, और हर sector के आपने 3 stocks select कर लिया, तो आपके सामने 30 stocks की एक list निकल कर आ जाएगी, तो अब आपने क्या करना है, आपने 30 stocks के अलावा और किसी stock को देखना ही नहीं है, आपके लिए वो 5000 stocks अब exist नहीं करते अब आपके लिए ये सिर्फ 30 stocks exist करते हैं, और ये जो काम आपने करना है, ये आपने एक दिन पहले कर लेना है, अगर आप सुभा 9.15 पे उठके directly trade करने के लिए कोई भी stock रोन के खरीद लेते हो न, तो फिर आप कभी पैसे नहीं कमा सकते हैं, आपको पहले homework करना होगा, प कौन से stock में कौन सा chart pattern बन रहा है, अगर मान लीजे आपको 30 में से 12 stocks देखने को मिलते हैं, जिन में कोई ना कोई bullish या bearish chart pattern देखने को मिल रहा है, या फिर कोई candlestick pattern देखने को मिल रहा है, जो कि bullish या bearish हो सकता है, तो आपने अब उन stocks को select कर लेना है, तो अब ऐसे 30 में से आपके सामने 12 stocks निकल कर आ गए हैं, जिनमें कोई ना कोई chart pattern या candlestick pattern या तो बन रहा है, या फिर बनने वाला है, तो अब जब ये 12 stocks आज के लिए आपके पास निकल कर आ गए हैं, तो आज आपने इन 30 stocks पर focus नहीं करना है, अब इन 12 stocks पर focus करना है, और इन में भी अब next day जैसे ही market open होगा, आपने देखना है कि इन stocks में कौन सा ऐसा sector है, जो कि अच्छा perform कर रहा है, अब कौन सा sector अच्छा perform कर रहा है, ये आपको कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए भी आप Google में search कर सकते हैं, या फिर trading view की website में भी आपको देखने को मिल जाता है, कि कौन सा sector अच्छा perform कर रहा है, अब मान लीजिए, ऐसे में आपको दिखाई देता है, कि दो ऐसे sectors हैं, जो कि आज अच्छा perform कर रहा हैं, तो अब इन दो sector के, या तो आपके पास जादा सा जादा दो ही stocks होंगे, या हो सकता है तीन stocks हों, या maximum चार stocks हों, तो अब आपके पास चार stocks निकल कर आ गए हैं, जिन में से किसी एक में आप trading करेंगे, और वो trading आप किस हिसाब से करेंगे, उसके लिए आपको opportunity डूण नहीं है, तो don't worry, हमने chart pattern के उपर एक playlist बना रखी है, जिसमें total दो वीडियोज हैं, और उन दो वीडियोज को देखकर, आप सारे ही chart patterns को सीख सकते हैं, और अगर आपको candlestick pattern की knowledge नहीं है, तो हमने candlestick pattern के उपर एक playlist बना रखी है, जिसमें total 5 वीडियोज हैं, और उन 5 वीडियोज को देखकर, आप बिल्कुल free में सारे ही candlestick pattern को सीख सकते हैं, यहीं वो चीज़े हैं, जो लोग paid course में सिखाते हैं, और हम आपको बिल्कुल free में सिखा रहे हैं, तो description में link दिया है, तो playlist को ज़रूर देख लिजेगा, या फिर YouTube में सर्च कर लिजेगा, नीरजोशी चाट pattern, या नीरजोशी candlestick pattern, अब इसके बाद जो हमारा दूसरा तरीका है, इसमें हमें ऐसे stocks को ढूणना है, जिन में moving average का crossover हो रहा हूँ, यानि अगर कोई भी ऐसा stock है, जो कि अपने 200 days के moving average, या 200 period के moving average को cross कर रहा है, या फिर कोई ऐसा stock है, जो अपने 50 period के moving average को cross कर रहा है, तो यहाँ पर अगर ये उपर की side cross करता है, तो वहाँ पर stock की price बढ़ने के chances होते हैं, और अगर ये नीचे की side cross करता है, तो वहाँ पर price गिरने के chances होते हैं, अगर आप Moving Average के बारे में डीटेल में सीखना चाहते हैं आपको ये वाली strategy पसंद आ रही है तो हमने Moving Average के उपर एक वीडियो बना रखी है आप उस वीडियो को देख सकते हैं YouTube में search कर लीजिएगा नीरेच जोशी Moving Average आपको वीडियो मिल जाए तो अब आप इस strategy का use करेंगे कैसे और सबसे पहली बात तो ये है कि आपको पता कैसे चलेगा कि कौन से stock में कहां पर Moving Average का crossover हो रहा है क्योंकि इतने सारे stocks हैं तो इसके लिए मैं आपको एक website बताता हूँ जिस website में आपको real time में डेटा देखने को मिलता है clear कर दूँ कि ये कोई paid promotion नहीं है मैं खुद इसको use करता हूँ इसलिए आपको बता रहा हूँ तो इस website का नाम है topstockresearch.com तो इस website में जाने के बाद जब आप पहुँच जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे tools देखने को मिल रहा है इसमें ही एक tool आपको देखने को मिल रहा है technical screeners का तो जब आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको simple moving average screener और exponential moving average screener देखने को मिल रहा है आप दोनों में से किसी को भी select कर सकते हैं तो मैं EMA को select कर लेता हूँ अब जब आप इसको select कर लेंगे तो अब आप कौन से time frame में moving average crossover को ढूढ़ना चाहते हैं वो सारे options यहाँ पर available हैं तो यहाँ पर मैं 15 minute की candle में 200 period के moving average के crossovers को देखना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैंने 15 minute पर select कर लिया है और जैसी मैंने 15 minute पर select किया तो यहाँ पर हमें कुछ stocks देखने को मिल रहा है जिन में 15 minute की candle में 200 period के moving average में crossover हुआ है तो अब इसमें से आपको जो large cap stock देखने को मिलता है आपने उस stock को select कर लेना है तो यहाँ पर हमें ambuja cement stock देखने को मिल रहा है तो हम इस stock को select कर लेते हैं अब इसको select करने के बाद आपने अपना जो भी charting software है वहाँ पर जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको indicator वाले section में जाना होगा और यहाँ पर जाने के बाद आपको exponential moving average के लिए EMA लिख लीजिए जैसी लिखेंगे moving average exponential लिखा वा आ गया है अब जैसी आपने इस पर click किया अब यहाँ पर click करने के बाद आपको यहाँ पर setting का option देखने को मिल रहा है आपने इस पर click करना है और यहाँ पर input में जाने के बाद यह 9 period का moving average है इसको change करके कर दीजे 200 period अब जैसी आप 200 period करके select करते हैं तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर 200 period के moving average में आज crossover हुआ था और ऐसे में अगर आपने जैसे ही यह crossover हुआ था उसके बाद यहाँ पर buy कर लिया होता तो आप देख सकते हैं कि आप एक अच्छा खासा movement यहाँ से catch कर सकते थे यानि यह strategy अच्छे से काम करती है तो आप इसका भी use कर सकते हैं खेर जो भी तरीके में आपको बता रहा हूँ कि आपने कैसे stock select करना है वो तरीका use करने से पहले उस stock में trade करने से पहले खुद भी try करके देखिए कि आपके हिसाब से कौन सा तरीका better काम कर रहा है क्योंकि हो सकता ही कि कई बार मैं आपको समझाना कुछ और चा रहा हूँ आप समझ कुछ और जाएं और आप गलट decision ले लें तो इसलिए हमेशा पहले खुद से देख लीजिए और उसके बाद ही trade लिया कीजिए अब यहाँ पर एक और point आपको clear कर देता हूँ कि मैंने आपको top stock research नाम की एक website बताई थी अगर मालीजे कभी आपको उसमें real time data देखने को नहीं मिलता है तो फिर आपने charting का use करना है charting में जाने के बाद आपको यहाँ पर screeners का एक option देखने को मिल रहा है आपने screeners पर click कर देना है screeners में जाने के बाद आपको moving average या moving average crossover लिखकर search करना होगा या आप EMA, SMA लिखकर भी search करके try कर सकते हैं और आपको बहुत सारे यहाँ पर screeners देखने को मिल जाएंगे जिनको आप अपने हिसाब से adjust करके stocks को धून सकते हैं तो आप इस तरीके का भी use कर सकते हैं अब इसके बाद जो तीसरा तरीका है वो है ऐसे stocks को ढूना जिन में breakout हो रहा हूँ हमने recently जो video बनाई थी उसमें हमने आपको बताया था कि कैसे आप multiple time frame में एक stock को analyze कर सकते हैं और इसके साथ ही हमने आपको बताया था कि जब भी आपका कोई resistance या support break करता है तो उसके बाद price बढ़ने या गिरने के chances होते हैं तो अगर मालीजे कभी share की price कुछ इस तरीके से बढ़ रही है और आपको दिखाई देता है कि यहाँ पर 3 बार एक जगा पे जाने के बाद price वापस से नीचे आई थी और 4 बार में price ने इस तरीके से उस range को break कर दिया है तो जब price इस तरीके से range को break कर देती है तो इसका मतलब है कि बार बार इस range के बाद sellers आ जा रहे थे लेकिन यहाँ पर इस बार buyers बहुत जादा active हो गया है और उन्होंने sellers को हरा दिया है जिसकी वज़े से price बढ़ी है तो इसके बाद price बढ़ने के chances होते है खेर यहाँ पर आपको confirmation का wait करना चाहिए trade लेने से पहले लेकिन breakout एक ऐसा तरीका होता है जिनको भी आप trade कर सकते है और इसी तरीके से अगर मान लीजे आपको कभी दिखाई देता है कि share की जो price है वो बार-बार एक range में जा रही है और उसके बाद वापस बढ़ जा रही है लेकिन एक time ऐसा आता है जिस time पर price उस range पे आने के बाद नीचे को आ जाती है तो यहाँ पर chances होता है कि इस जगा पर जो buyers थे उससे जादा sellers आ गए है जिस वज़े से buyers को sellers ने हरा दिया है और इसके बाद price गिरने के chances होता है तो आप breakouts को trade कर सकते है लेकिन वही problem है कि हमें पता कैसे चलेगा कि कौन से stock में breakout आया है तो इसके लिए जो मैंने आपको पहला तरीका बताया था जिसमें आपने सबसे पहले कुछ stocks को select करके रख लेना है तो आप उनी stocks में अपने level भी draw करके रख सकते हैं ये एक time आपकी मेहनत लगेगी और उसके बाद आपके पास सभी stocks के level हैं तो जैसी आपको दिखाई देता है कि कि किसी का level break हो गया है तो आपको charting का एक screener देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 15 minute stock breakout देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर आपको वो सारे stocks देखने को मिलेंगे जो कि पिछले 15 minute में breakout दे रहे हैं तो यहाँ से आप अपने लिए stocks select कर सकते हैं अगर आप मालीजे time frame को change करना चाहते हैं या फिर यहाँ पर nifty 500 selected है अगर आप इसको nifty 50 करना चाहते हैं तो आप यहाँ से nifty 50 कर दीजे और उसके बाद आपको सिर्फ वही stocks देखने को मिलेंगे जो कि nifty 50 में 15 minute में breakout दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको सारे large cap stocks देखने को मिल रहे हैं इसके लिए हमें पहले run scan करना होगा तो अब जैसे हमने scan run कर दिया है तो अब हमें सिर्फ वही stocks देखने को मिल रहे हैं जो कि nifty 50 में आते हैं और उनमें 15 minute में breakout हुआ है इसके अलावा अगर मालीजे आप 15 minute की जगा 5 minute में trade करना चाहते हैं तो यहाँ जहाँ जहाँ पर 15 minute है आप उसको change करके 5 minute कर दीजे और जैसे आप सब जगाँ पर 5 minute कर देंगे उसके बाद आपको सर्फ वही stocks देखने को मिलेंगे जिन में पिछले 5 minute में breakout हुआ है तो ऐसे आप अपने लिए stocks select कर सकते हैं तो यहाँ पर हमने 5 minute select कर लिया है तो आप 5 minute के time frame में कौन-कौन से stocks में breakout हुआ है वो हमें देखने को मिल रहा है तो इसमें से माल लीजे मैं Tata Motors को select कर लेता हूँ या ITC को select कर लेता हूँ या इसमें बहुत सारे stocks आपको देखने को मिल रहा है और उसमें आप trade कर सकते हैं example के लिए यहाँ पर मैंने HCL tech खोड़ रखा है तो HCL tech में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने 15 minute select किया था क्योंकि 15 minute में भी इसमें breakout हो रहा था अब मैं इसको 5 minute कर देता हूँ तो 5 minute करने के बाद हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर यह एक इसका एक level था इस जगा पर आपको दिखाई देगा कि इस जगा पर share की price पहले थी और उसके बाद इसी range में थी और जब उसने इस वाली range को break कर दिया तो उसके बाद यहाँ पर आपको एक अच्छा moment देखने को मिला है अब यहाँ पर एक बात का ध्यान दिजेगा कि जब भी आप breakout में trade करना है तो आपको कई बार fake breakouts भी देखने को मिलते हैं तो उनसे बचना कैसे है तो इसके उपर हमने already एक वीडियो बना रखी है जिसको देखने के लिए आपने यूट्यूब में सर्च करना है नीरत जोशी फेक breakout और आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं अब इसके बाद आते हैं हमारे last तरीके पर जो कि सबसे आसान और सबसे simple तरीका है और उस तरीके में आपको क्या करना है आपने रोज सुबह Google में सर्च कर लेना है Top Gainers and Losers Today जैसे आप Top Gainers and Losers Today लिखकर सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर वो सारे stocks देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है Top Gainers आपने इस पर क्लिक कर देना है अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो stocks देखने को मिलेंगे जो कि आज के दिन पर अच्छा perform कर रहा है तो यहाँ पर अब हमें वो सारे stocks देखने को मिल रहा है अब इसमें generally होता क्या है आप उन पर ध्यान दीजे और उनमें आप ट्रेट कर सकते है clear कर दू कि यह थोड़ा सा risky होता है क्योंकि कई बार stock में movement आ चुकी होती है और उसके बाद price गिर सकती है लेकिन यह एक बहुत आसान तरीका है क्योंकि यह कोई भी simply search कर सकता है और उसमें trade कर सकता है और इसके साथ ही अगर मान लीजे आपने short sell करना है तो वहाँ पर आप top losers लेकर search कर सकते है और उसके बाद आपको ऐसे stocks देखने को मिल जाएंगे और जो stock अभी गेड़ना शुरू हुआ है आप उसमें short selling कर सकते है अब यहां से आप stock तो select कर सकते है लेकिन ध्यान रखिए कि सिर्फ आपने यहां से नाम पढ़ा और trade ले लिया एक सही तरीका नहीं है आपने यहां से मान लीजिए HCL Tech को ही select कर लिया आपको नाम दिखाई दी दिया तो अब आप जाके उसका chart देखिए चार्ट में जाने के बाद आप technical analysis करके देखिए कि क्या stock में breakout आ सकता है या कोई और तरीके से stock की price बढ़ सकती है और जब आपको दिखाई दे रहा है कि stock में breakout आ गया है तो सही timing देख कर buy कीजिए अगर आप सिर्फ देखेंगे top gainers buy कर देगे तो मापे loss हो सकता है इसलिए better तरीका यह होगा इसके साथ ही मैं आपको एक bonus tip दे देता हूँ जो कि जितने भी तरीके में आपको बता है उन सभी तरीकों के साथ आपने use करना है और वो यह है कि जो भी stock में आप trade करने की सोच रहा है उसमें एक indicator का ज़रूर use करें जो कि है volume volume indicator से हमें पता चलता है कि उस stock में कितनी जादा trading की जा रही है यहाँ पर volume के बहुत सारे नाम देखने को मिल रहा है आप simple volume का एक option है उसमें click कर लीजे अब जैसे आप volume पर click करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको volume देखने को मिलेगा और जब कभी आपको दिखाई देता है chances हैं तो आप confirm हो सकते हैं और ऐसे ही माल लीजे अगर आपको कभी दिखाई देता है कि volume बढ़ रहा है और price गिर रही है तो वहाँ पर price और ज़्यादा गिर सकती है clear कर दूं कि कुछ लोग confused हो जाते है उनको लगता है price गिर रही है और volume भी गिर रहा है तो इसका मतलब है कि यह negative signal है लेकिन ऐसा नहीं है अगर price गिर रही है तो वहाँ पर भी volume बढ़ रहा होना चाहिए क्योंकि volume का मतलब है कि ज़्यादा traders उसमें interest ले रहे है और price गिर रही है तो इसका मतलब उनका जो point of view है वो bearish हो सकता है अब अभी तक मैंने आपको जितने भी तरीके बताएं इन तरीकों में आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी आपको खुद ढूनना पड़ेगा कि कौन से stock में आपको buy करना है कौन से stock में sell करना है लेकिन क्या हो कि आपके पास एक sheet हो जो sheet खुद daily update हो जाए और उसमें आपको पता चल जाए कि कहाँ पर एक stock को buy करना है कहाँ पर एक stock को sell करना है और वहाँ पर price भी mention हो तो ये possible है ऐसी sheet आप खुद बना सकते हैं और वो sheet कैसे बनानी है ये बताने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कर दीजे अगर आप trading या stock market के बारे में detail में सीखना चाते हैं तो हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजेगा इसके साथ ही अगर आप trading के लिए best demet account खुलवाना चाते हैं तो कुछ अच्छे demet account के link में आपको description पर दे रखे हैं तो description भी ज़रूर चेक कर लिजेगा और finally अगर आप वो sheet खुद से बनाना चाते हैं आप इस वीडियो को देखकर अपने लेक sheet बना सकते हैं जो sheet आपको daily बता देगी कि कौन से stock को कौन सी price पर buy करना है धन्यवाद